Hello everyone, welcome to Chanakya IAS Academy Patna. यह जो हमारा सीरीज चल रहा है उत्तीर्ण टेस्ट सीरीज चल रहा है, जिसमें सिक्सटी नाइन्थ BPSC पीटी को टारगेट करके यह सीरीज हम रन कर रहे हैं। इस उत्तीर्ण टेस्ट सीरीज का आज टेस्ट नंबर सेवन है, जो कि हिस्ट्री से रिलेटेड है। आई होप अभी तक का जो हमारा सीरीज चल रहा होगा आपके लिए वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो let's begin the test number seven. First question है, with reference to the history of India the term Kapalika denotes, कि कपालिका शब्द का जो संबंध है वह किससे है? तो बेसिकली यह एक शैवा सेक्ट था जो कि अब लॉस्ट हो चुका है, तो इस समय वह यूज होता था। कपालिका शब्द बेसिकली शैवाइट सेक्ट के लिए यूज किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, with reference to the period of Satavahana dynasty in ancient India the term Kataka and Skandavara are related to, कि प्राचीन भारत में जो सातवाहना वंश थे के काल के संदर्भ में कटका और स्कंदवारा शब्द किससे संबंधित है? तो बेसिकली यह संबंधित था आपका मिलिट्री कैंप से, जो टाइप्स ऑफ मिलिट्री कैंप्स होते थे उससे यह शब्द यूज किया जाता था सातवाहना वंश के समय। Which of the following inscription bear a signature of king Harsha, कि कौन से इंस्क्रिप्शन पे हर्षा का सिग्नेचर देखने को मिलता है? तो यह है बासखेरा का इंस्क्रिप्शन, जिसपे हर्षवर्धन का सिग्नेचर आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in later Vedic period Ugras stand for, कि लेटर वैदिक पीरियड में एक शब्द यूज किया जाता था उग्रास, जिसका संबंध था उस समय के पुलिस अधिकारियों के लिए यह शब्द यूज किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is correct regarding Jainism, कि जैनिज्म के रिगार्डिंग में कौन कनेक्ट करेक्ट है? It believes that God has created this world and exercise control over it, यह स्टेटमेंट बिल्कुल ही रॉन्ग है। It regarded the world as soulless with nothing permanent in it, this is also wrong. Terapanthi and Sthanakvasi school believe in practice of worshipping sant, while the Murti Pujak believes in practice of image worship. यह स्टेटमेंट करेक्ट है। आपसे पूछा जा रहा है करेक्ट, सो आपका आंसर जो होगा ओनली डी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, consider the following statements. Didarganj Yakshini is one of the finest example of Mauryan sculpture, correct है आपका। Sultanganj Buddha is a splendid example of renovate Gupta cultural style, ये भी करेक्ट है। Barbara caves were sculptured during Satavahana period, ये गलत है, यह मौर्यन पीरियड के दौरान हुआ था। तो आपका ऑप्शन जो स्टेटमेंट थ्री है वो गलत है, मतलब आपका जो करेक्ट इसमें आंसर पूछ रहा है ऑप्शन आपका डी होगा, one and two. The silver coins issue by Gupta we are known as Rupka.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, with regard to the Mesolithic culture which of the following statement is are correct. The Mesolithic people practice an advance type of agriculture, ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। एडवांस एग्रीकल्चर का प्रैक्टिस नियोलिथिक एरा से संबंधित है, नियोलिथिक एरा से संबंधित है। They believed in supernatural power and life after death. Third statement है sense of community life could be seen in the Mesolithic age. ये दो स्टेटमेंट आपके करेक्ट है, सो आंसर होगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following handicraft is known as lyrics of handicraft, कि कौन से हैंडीक्राफ्ट्स को, हस्तशिल्प को लिरिक्स ऑफ हैंडीक्राफ्ट में जाना जाता है, तो ये है पॉटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the following sites और of Harappan civilization to the rivers they are situated on the bank, कि कौन सा साइट किस रिवर के किनारे सिचुएटेड था उसे आपको मैच करना है। तो अगर आपको अगर सिर्फ ये पता हो कि हड़प्पा रावी नदी के तट पे बसा हुआ है तो आप इजीली ऑप्शन ए, बी और डी को एलिमिनेट कर सकते हैं। सो आपका आंसर होगा सी, क्योंकि हड़प्पा रावी नदी पे है, मोहनजोदारो इंडस, कलिम्बंगान आपका लोथल जो है आपका भोगवा नदी पे है, कलिबंगान आपका घग्गर नदी पे है। तो करेक्ट आंसर आपका सी होगा। Pataliputra is situated on the confluence of which river, तो पाटलिपुत्रा जो है आपका बेसिकली गंगा और सोन के कॉन्फ्लुएंस पे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, famous Kailash temple at Ellora cave is attributed to which of the following rulers, जो एलोरा केव्स है वह किस रूलर के लिए एट्रीब्यूटेड है, तो यह कृष्णा वन है जो कि राष्ट्रकूटा डायनेस्टी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Moroccan traveller Ibn Battuta book travel called Kitabul Hind. ये पहले ही स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि इबन बतूता का जो बुक है वो रिहाला है। Muhammad bin Tughlaq appointed Ibn Battuta as Qazi of Delhi, ये ओके करेक्ट है ये। According to the Ibn Battuta the postal system allow merchants to send not only information but also goods, ये भी करेक्ट है। सो आपका आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Diwane Ariz in context of medieval India refers to, कि दीवाने अरीज का मतलब क्या होता था, तो बेसिकली यह एक डिपार्टमेंट था मिलिट्री का जो कि यह बलबन के द्वारा स्टेब्लिश किया गया था, बलबन के द्वारा स्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट है आपका, consider the following statement regarding Chola empire, कि चोला एम्पायर के रिगार्डिंग कौन सा इसमें स्टेटमेंट करेक्ट है। Raj Raja was the founder of Chola empire, ये गलत है। Vijay Vijayala was the correct answer, इसका जो फाउंडर थे वो विजय लाल थे। For administrative purpose Chola empire was divided into Mandalam, Valanadu, Nadu and Kurram, ये करेक्ट है। Kamban, Kutana and Pugazhendhi the three gems of Tamil poetry were patronised by Chola, this is also correct. So आपका आंसर होगा B. The term Khuda Khasta and Pahi Khasta in medieval India refers to, ये बेसिकली जो खुदा खास्ता और पही खास्ता जो शब्द है ये आपके दो तरह के जो पीजेंट्स होते थे उनके लिए यूज किया जाता था, जो दो प्रकार के किसान होते थे उनके लिए खुदा खास्ता और पही खास्ता शब्द का प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Taqvi loans refers to loans for which of the following. Taqvi loans का क्या मतलब होता था? तो जो एग्रीकल्चर के लिए पर्पस के लिए जो लोन लिया जाता था सीडिंग के लिए, उसे तकवी लोन्स कहा जाता था। Loans for agriculture to buy seeds and extended agriculture. Next question है आपका, Doctor Bhimrao Ambedkar founded this organisation in 1924 After he returned from England. One of its objective of this organization was the abolition of Baluta system. It also sought the help of depressed class assert their rights as wanted. तो यह कौन सा ऐसा यह संस्थान है जिसका स्थापना भीमराव अंबेडकर ने जब 1924 में जब वो रिटर्न आए उसके बाद किया? तो ये बहिष्कृत हितकारिणी सभा है जिसे भीमराव अंबेडकर ने 1927 में स्टेब्लिश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, With reference to Mahalwari system, consider the following statement. It was introduced in the northwestern province according with Holt Mackenzie instruction. Correct है। Under Mahalwari system arrangement, the village community was recognized as landowner. तो महलवारी सिस्टम में विलेज को एज ए यूनिट कंसिडर किया जाता था, ये भी सही है। In this system, Lambardar signed the agreement with government as the person responsible for paying the revenue of the community. This is also correct. So statement D is correct. Next है आपका question, with reference to the following, with reference to the recommendation of the Nehru report, consider the following. कि नेहरू रिपोर्ट के रिगार्डिंग कौन कौन से स्टेटमेंट इसमें आपको देखने हैं कि नॉट करेक्ट है, याद रखना है। यहाँ पे पहले देख ले कि क्या करेक्ट पूछ रहा है या नॉट करेक्ट पूछ रहा है। तो नॉट करेक्ट पूछ रहा है आपसे स्टेटमेंट। तो पहला स्टेटमेंट है the report called for the rejection of recommendation of Simon Commission. Next statement है it called for early implementation of Butler committee with reference to reorganization of princely states in British India. Next है आपका it recommended that India should have the same constitutional status in the British Empire as other dominion with parliament having power to make law. ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल करेक्ट है। पहले जो दो स्टेटमेंट है वो आपके रॉन्ग है और चूंकि आपका आंसर पूछा जा रहा है आपसे नॉट करेक्ट, सो आंसर होगा B. Who among the following founded the Bhil Seva Mandal in 1922? 1922 में भील सेवा मंडल के संस्थापक कौन थे? तो बेसिकली यह अमृतलाल विठ्ठलाल विठ्ठल दास ठक्कर थे जिन्होंने इस भील सेवा मंडल की स्थापना की थी 1922 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, consider the following statements with regard to the development of linguistic states in India. कि लिंग्विस्टिक स्टेट्स के रिस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Congress supported creation of state on linguistic line in its resolution of 1927, yes correct है। फजल अली कमीशन और अदर और the state reorganisation commission accepted one state one formula language formula, ये इनकरेक्ट है, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया था क्योंकि आपसे इनकरेक्ट ही आंसर पूछा जा रहा है, सो आपका आंसर होगा बी, क्योंकि पहला तो स्टेटमेंट आपका करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, What was the reason behind issuing Delhi Manifesto of in 1929? तो Delhi मैनिफेस्टो को बेसिकली जो लॉन्च किया गया था, लाया गया था, इसका मेन रीजन था कि to put forward the condition of Indian leaders for attending the round table conference, कि जो भी गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले थे भारतीय नेताओं, उनकी शर्तों को सामने रखने के लिए यह Delhi मैनिफेस्टो जारी किया गया था। नेक्स्ट है आपका which of the following options are correctly match, कि इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्टली मैच है। Lee commission study the ethnic composition of civil service, correct है आपका। Mundamine commission look into critics of Indian agriculture, no, Mundamine commission ये डायरार्की के क्रिटिक्स से रिलेटेड है। लिंगलिथो कमीशन ये इंडियन एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, Indian agriculture. Richard Strachey commission formulate a famine policy, ये भी करेक्ट है। तो आपका ऑप्शन वन और फोर करेक्ट मैच है, सो आपका आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, consider the following statements. He repealed Vernacular Press Act of 1878. He granted the Indians first taste of freedom by introducing local self-government in 1882. First Factory Act was passed by him in eighty, uh, 1881. इनमें यह जो सारे तीनों स्टेटमेंट्स है यह कौन से वायसराय से पर्सनालिटी से रिलेटेड है? तो this is basically related with Lord Ripon, जिन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in the context of consequences of battle of Buxar, which of the following statement is are correct? Bengal came under dual system, yes correct. Company secure Diwani right for entire Mughal India, ये गलत है, इंटायर मुगल इंडिया नहीं, बंगाल, BIHAR और उड़ीसा के लिए यह दीवानी राइट उसे मिला था। Battle ended with signing treaty of Allahabad, ये भी करेक्ट है। स्टेटमेंट वन एंड थ्री आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है आपका question, with reference to the terms of subsidiary alliance between British paramount and Indian state, uh, the protected state, consider the following statements. The protected state was forbidden to have any political contact with other Indian powers without the permission of British. Yes, correct. Hyderabad was the first to come under subsidiary alliance. Yes, it is also correct. The ruler of the protected state should not employ Europeans in the service without the sanction of paramount power. Yes, it is also correct. Paramount power has right to interfere in internal affair of the protected state. ये wrong है. So answer होगा आपका B, 1, 2 and 3. Next है आपका question, in the context of British rule in India in nineteen century the term white mutiny किससे रिलेटेड था? बेसिकली ये व्हाइट म्यूटिनी जब 1857 का रिवोल्ट होता है और ब्रिटिश क्राउन के पास जो पावर है यह कंपनी का यहाँ इंडिया का रूल करने का, वो ब्रिटिश क्राउन के पास चला जाता है, तब यह ईस्ट इंडिया कंपनी में जो उसके सिपाही रहते हैं वह स्टार्ट करते हैं अपोजिशन करना, या अनरेस्ट होता है ब्रिटिश ईस्ट इंडियन कंपनी में ही, जिसे व्हाइट म्यूटिनी कहा जाता है। The unrest within European forces due to transfer of their allegiance from East India Company to the British Queen. तो आंसर होगा आपका सी।
Arrange the events related to India's freedom struggle in chronological order starting from the earliest. ये सबसे पहले कौन हुआ, उसके बाद कौन हुआ, ये क्रोनोलॉजी आपको बताना है। तो सबसे पहले इंडिविजुअल सत्याग्रह आफ्टर, और इस इंडिविजुअल सत्याग्रह के अगेंस्ट में यह जो इंडिविजुअल सत्याग्रह था वो अगस्त ऑफर के अगेंस्ट में रन किया गया था। क्रिप्स मिशन जिसके अगेंस्ट में क्विट इंडिया मूवमेंट चलता है, C R formula, I N A trials. आपका आपका आंसर होगा A. Consider the following statements regarding Lucknow Pact of 1916. Lucknow Pact of December 1916 was an understanding between Congress and the Muslim League where Congress accepted the separate electorate. Yes, correct है आपका। It was an agreement between India National Congress led by Bal Gangadhar Tilak and All India Muslim League led by Muhammad Ali Jinnah. ये भी करेक्ट है। आपका आंसर होगा C. By the Act of 1858, India was to be governed by, again this is the answer in the name of crown, और इसी के कारण से व्हाइट म्यूटिनी भी हुआ था। The Ghadar Party was founded in November 1913 at San Francisco, USA by Lala Hardayal. The Poona Pact was an agreement between Gandhi and Ambedkar. Next question है, who is regarded as the father of modern India? Father of modern India, Raja Ram Mohan Roy. The most important feature of Government of India Act 1919, enlargement of Indian Council, yes. Provision for direct election, yes, it is also correct. Diarchy at the provinces, ये भी करेक्ट है आपका। Diarchy in the provinces, all of the above, ये सब फीचर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 जिसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Congress is in reality in a civil war without arms, the above statement was made by, कि वास्तव में कांग्रेस वास्तव में हथियारों के बिना गृह युद्ध है, उपरोक्त बयान किसके द्वारा दिया गया था? तो ये बेसिकली ये जो लाइन था, जो स्टेटमेंट था, सर सैयद अहमद खान के द्वारा दिया गया था। सो आपका आंसर होगा B. When did Mandovi accept doctrine of lapse which was introduced by Directorate of British East India Company in 1834? तो मंदोवी सबसे पहला ऐसा स्टेट था जिसने सब्सिडी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को एक्सेप्ट किया था इन 1839। इस समय जो आपके गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड ऑकलैंड थे, Auckland. The programme of Swadeshi and boycott against the partition of Bengal was visualised by, किसके द्वारा विजुअलाइज किया गया था? तो बेसिकली यह जो पार्टीशन का प्रोग्राम था बेसिकली यह विजुअलाइज किया गया था अरविंदो घोष के द्वारा। सो आंसर होगा आपका C. Which of the following statement is related with provision of Charter Act 1833? Charter Act 1833 से रिलेटेड कौन है? तो बेसिकली इस एक्ट के थ्रू ही put an end to companies tea and trade with China को एंड कर दिया गया था बाय द एक्ट ऑफ 1833।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which who of the following was public prosecutor of Alipore bombing conspiracy case. जो अलीपुर बॉम्बिंग कॉन्स्पिरेसी केस था उसके पब्लिक प्रोसिक्यूटर कौन थे? तो ये आशुतोष विश्वास थे। Mahatma Gandhi has been joined by Champaran struggle by Rajendra Prasad and Jawaharlal Nehru. तो आपका आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है November 26 1949 a significant day in our constitutional history because, यह इतना सिग्निफिकेंट क्यों है? क्योंकि इसी दिन जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया गया था और यही डे आपके प्रियम्बल ऑफ इंडिया में भी मेंशन है। Which of the following was not contained in the Cripps offer? Dominion status contained, constituent assembly ये भी था, control of defence of India by Indian national government ये गलत है, right to take part in highest council ये भी सही है। तो ऑप्शन आपको, आपको नॉट नॉट कंटेंट पूछ रहा है, सो आंसर होगा आपका C. As per the act of 1853 governor general council was enlarge for the purpose of, कि गवर्नर जनरल का जो काउंसिल था उसे किस लिए इनलार्ज किया गया? मेन पर्पस था लेजिस्लेशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है August offer was issue on dash date, 8 of August 1940 को अगस्त ऑफर इशू किया गया था, जिसके अगेंस्ट में इंडिविजुअल सत्याग्रह चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Subhash Bose establish provisional government of free India at Singapore. Permanent settlement introduced in, uh, by Cornwallis in Bay of Bengal is known as Zamindari system. Pitt's India Act brought the company in direct subordination to a body representing, uh, यह किसको रिप्रेजेंट कर रहा था? बेसिकली यह पार्लियामेंट ऑफ ब्रिटेन को रिप्रेजेंट कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका idol of dancing girl is found in which of the following civilization? Indus Valley civilization. Next question है which of the following commission was appointed by Lord Curzon to inquiry into the working of police administration? कि पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को इंक्वायरी के लिए किस कमिटी को बैठाया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा? तो ये फ्रेजर कमिटी थी। Which of the following was the first famine of India, India under company rule? यह फेमाइन ऑफ 1770 था जो बंगाल में हुआ था, बंगाल। Which of the following book is based on astrology? This is Hora Shastra जो कि एस्ट्रोलॉजी पे बेस्ड है। Who among the following declared that any princely state which refused to join constituent assembly would be treated as an enemy state? तो ये डिक्लेयर किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। Which one of the following pair is not correctly match? Samaveda Samhita Indian music correct है, Atharvaveda origin of Indian medicine correct है, ऋग्वेद संहिता अर्लीस्ट नहीं, इसमें ये गलत है आपका, यजुर्वेद संहिता ओरिजिन ऑफ रिचुअल्स ये भी सही है। तो आंसर होगा आपका C. The eighth century Taipariat power struggle was among which of the following? Taipariat struggle हुआ था, यह किनके बीच में हुआ था? चालुक्य, पल्लवा एंड पांड्यवा, पांड्याज के बीच में यह टाइपेरियट स्ट्रगल हुआ था। Which of the following Gupta emperor is represented his coins as playing the lute? Next question है, सॉरी।
Which of the following Gupta emperor is represented his coins as playing lute? तो बेसिकली ये थे समुद्रगुप्त, जिन्हें नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। Takshashila university located between which two rivers? ये तक्षशिला जो यूनिवर्सिटी है वह किन दो रिवर के बीच में लोकेटेड है? बेसिकली ये लोकेटेड है इंडस और झेलम नदी के बीच में। The Indian Council Act 1892 was based on which plan? This is based on Lord Dufferin plan. Gandhara art is a combination of Gandhara art is a combination of Indo and Greek art. Which of the following is incorrectly matched in Gupta administration? Bhukti province correct है, वितिका सिटी करेक्ट है, बिसिया स्टेट नहीं। बिसिया का मतलब गुप्ता एम्परर में डिस्ट्रिक्ट से संबंधित था, डिस्ट्रिक्ट, ग्राम विलेज भी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Chandogya Upanishad is a part of which Veda? Chandogya Upanishad is a part of Samaveda. Which book of Rigveda है पुरुषुक्ता हिमन? ये जो ऋग्वेदा है उसके किस बुक में पुरुषुक्ता हिमन का आपको ओरिजिन मिलता है? तो बेसिकली यह है book number 10। Who was a commentator on the Veda? कि जो वेद के टीकाकार कौन किसे कहा जाता है? तो ये सयाना है, जिसे कमेंटेटर ऑफ वेदा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Chandragupta Maurya figures prominently in the book of Visakhadatta. Visakhadatta के द्वारा लिखा गया मुद्रा राक्षस जो बुक है उसमें चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में डिटेल्ड में मिला जा, देखा जाता है। In whose court was the famous Telugu poet Srinath stayed? ये पोएट पोएट थे देवराय टू के। The Topara and Meerut pillar were brought to Delhi by Firoz Shah Tughlaq के द्वारा इस टोपारा और मेरठ पिलर को दिल्ली लाया गया था। Satavahana rulers of Deccan extended their patronage to Vedic ritualism. Next question है आपका, Gautam Buddha was elevated to the position of god during the period of Kanishka के पीरियड में गौतम बुद्धा को गॉड के पोजीशन तक गॉड के रूप में देखा जाने लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Sir Edwin Arnold book the light of Asia is based on, this is based on Lalit Vistar Sutra पे यह बुक बेस्ड है। तो आंसर होगा आपका B. The Jain philosophy holds that world is created and maintained by universal law. ये पूरा वर्ल्ड जो है एक यूनिवर्सल लॉ से मेंटेन्ड है और रूल रन कर रहा है। The associates of Khajuraho temple architecture were Chandela. Naimisharanya famous pilgrimage is located in which of the following district? यह सीतापुर यूपी में लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the name of poet Kalidas is mention in which of the following inscription? ये अहियोल इंस्क्रिप्शन में आपको कालिदास का नाम देखने को मिलेगा। Halbi is related to which language family? Basically यह आर्यन लैंग्वेज फैमिली से रिलेटेड है।
The second Sangam was held at, second Sangam कहाँ पे हेल्ड किया गया था? तो बेसिकली सेकेंड संगम हेल्ड किया गया था कपाडापुरम में। Who establish trade relation with Roman Empire? तो चेरा जो थे उन्होंने रोमन एम्पायर के साथ ट्रेड रिलेशन एस्टैब्लिश किया था। Mitakshara is authored by Vijnaneshwara, option B. Sonadrandha, Sodarand किसकी रचना थी? Was the composition of, basically यह जो अश्वघोष का यह रचना था। When Muhammad bin Qasim conquered Sindh 712 AD में मोहम्मद की बिन कासिम ने सिंध पे कब्जा कर लिया था, विजय प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Iltutmish appointed his first Subedar in Bihar to, कि इल्तुतमिश ने Bihar में पहला सूबेदार किसे नियुक्त किया था? ये मलिक जानी है जिसे इल्तुतमिश ने अपॉइंट किया था। वो granted Diwani of Bengal to East India Company in 1765। Diwani of Bengal तो यह मुगल एम्परर शाह आलम, Shah Alam two. With which misl was Ranjit Singh related? ये सुखरचेरिया मिसल से रिलेटेड थे। The policy of security sale is related with Warren Hasting. Who establish judicial organisation in India? की जुडिशियल ऑर्गेनाइजेशन को इंडिया में किसने एस्टैब्लिश किया था? This is basically Lord Cornwallis ही थे जिन्होंने जुडिशियल ऑर्गेनाइजेशन को इंडिया में एस्टैब्लिश किया था। नेक्स्ट है आपका, the export of slaves from Bengal was banned in, the export of slaves in Bengal was banned in 1789 में इसे बैन कर दिया गया था। Who founded Ramoshi Krishak Jatha in Maharashtra? Ramoshi Krishak Jatha का जो फाउंडर थे वो वासुदेव बलवंत फडके थे। What was the Santhal Pargana region called in ancient time? Santhal Pargana region को एंशियंट टाइम में किस नाम से जाना जाता था? तो वह था Nari Khand. Lord Macaulay was related to English education. Macaulay minute निकाला था 1834 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Who among the following introduced Vaishnavism in Assam and Koch Bihar? This is basically Shankar Dev. Who among the following founded the Lathi Club? Lathi Club का जो फाउंडर कौन थे? तो basically this is Bal Gangadhar Tilak थे। नेक्स्ट है आपका, what was the name of movement started by Khan Abdul Ghaffar Khan against the British? तो रेड शर्ट मूवमेंट जो है ये खान अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा स्टार्ट किया गया था against the British. Against which colonial power freedom struggle had to be continue even after fifteenth of August? This is basically Portuguese के अगेंस्ट में चल रहा था। First Indian to contest election to British House of Commons was Dadabhai Naoroji. Next question है आपका, consider the following statements events and find chronological codes. Special session of Indian National Congress Calcutta, demise of Bal Gangadhar Tilak and announcement of peace terms to Turkey, submission of unanimous report of Jallianwala massacre. तो ये आपका जो करेक्ट क्रोनोलॉजी होना चाहिए 4 3 2 1 होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Deepavali declaration issue in the year 1929 was related to, कि दीपावली डिक्लेरेशन किससे रिलेटेड है? तो बेसिकली यह डोमिनियन स्टेटस से रिलेटेड है, या लॉर्ड इरविन के द्वारा इशू किया गया था, लॉर्ड इरविन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following statement is not correct? Mahatma Gandhi autobiography originally written in Gujarati language correct है। Sadler commission is associated with education correct है। Hindu college Calcutta is the first institution help in spreading English education, ये भी करेक्ट है। Lala Lajpat Rai was never elected president of Indian National Congress, ये इनकरेक्ट है आपका। Consider the following, next question है आपका, consider the following events in the history of independence movement of India and select correct chronological order by using given codes. Non cooperation movement, home rule movement, quit India movement, civil disobedience. तो सबसे पहले आपका आता है यहाँ पे होम रूल मूवमेंट, उसके बाद non cooperation movement and then आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 2 1 3 4 होगा। तो आपका आंसर होना चाहिए बी, 97 का आंसर होगा आपका बी। पहले हुआ आपका ये होम रूल मूवमेंट, दूसरा हुआ आपका नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, थर्ड हुआ सॉरी फोर्थ होगा civil disobedience, no no sorry answer is C, answer is C. Next question है आपका, arrange the following events related to the Indian national movement in chronological order and select the correct answer from the given below. Again Mahatma Gandhi Dandi march पहले हुआ यहाँ पे, उसके बाद नेक्स्ट आपका आता है गांधी इरविन पैक्ट, देन आपका कम्युनल अवार्ड, और कम्युनल अवार्ड जब अनाउंस हुआ तो उसी के रिस्पेक्ट में पुनः पैक्ट हुआ, तो उससे आंसर होगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following is not correctly match? Correctly match कौन सा नहीं है? Motilal Nehru, Nehru report, Mahatma Gandhi Champaran Satyagraha, Subhash Chandra Bose forward bloc, Mohammad Ali Jinnah Khilafat movement, ये करेक्ट नहीं है। तो आंसर होगा आपका D. Who among the following leaders said, I am Indian Tom Tom whose work is waking up all the sleepers so that they may wake and work for their motherland? ये स्टेटमेंट बेसिकली बाल गंगाधर तिलक का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Who among the following called movement of Gandhi ji as a political blackmail? यह किसने कहा था, किस वायसराय ने कहा था कि जो गांधी जी का मूवमेंट है वो पॉलिटिकल ब्लैकमेल है? तो ये बेसिकली लॉर्ड लिनलिथगो ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the statement we shall either free India or die in attempt is associated with Quit India movement.
Which of the following was the president of Indian National Congress for the consecutive 6 year? Abul Kalam Azad. The American publicist who was with Mahatma Gandhi during Quit India movement was Louis Fischer. Which of the following may be true regarding Gandhi? कि गांधी के रिगार्डिंग कौन ट्रू है? तो basically this is statement D, an individualist among socialist and a Marxist among socialist. Who was the first to suggest boycott of British good in Bengal? किसने सजेस्ट किया था boycott of British good in Bengal सबसे पहले? तो बेसिकली इन्होंने सजेस्ट किया था, ये कृष्ण कुमार मित्र थे जिन्होंने सजेस्ट किया था at the time of Swadeshi movement. Who was the leader of Swadeshi movement in Madras? Chidambaram Pillai. Who among the following was government advocate in Kakori conspiracy case? कि काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस में कौन गवर्नमेंट के एडवोकेट थे? यह जगत नारायण मुल्ला थे जो गवर्नमेंट एडवोकेट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bhagat Singh, Sukhdev and Rajguru were sentenced to death in Lahore conspiracy case. Consider the following organisation: Banga Bhasha Prasarika Sabha, Land Holder Society, Bengal British India Society and India League. Again आपको क्रोनोलॉजी बताना है तो बंग भाषा प्रसारिका सभा का जो एस्टेब्लिशमेंट होता है वह 1836 में होता है, लैंड होल्डर सोसाइटी 1838, बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843 और इंडियन लीग 1875। तो 1 2 3 4 यही क्रोनोलॉजी होगा, सो ऑप्शन आपका ए होगा। MC Stalwart, B N Rao and Alladi Krishna Swami Iyer were distinguished member of Servants of Indian Society, जो कि गोपाल कृष्ण इसके मेन फाउंडर थे। What was common among Brahmo Samaj, Ramakrishna Mission and Arya Samaj? इन सब में जो कॉमन था वह यह था कि यह कोई भी पॉलिटिकल इनका मोटिव नहीं था। None of these three had a political mission but they help to develop a spirit of patriotism. Which of the following were not protested by Raja Ram Mohan Roy? तो ये वेस्टर्न एजुकेशन के अगेंस्ट में नहीं थे। Who was made Allahabad the emergency headquarter in 1857? This is basically Lord Canning के द्वारा किया गया था। Economically one of the result of British rule in India in nineteenth century was commercialisation of Indian agriculture. कि ब्रिटिश इंडिया का रूल का सबसे बड़ा परिणाम इंडियन एग्रीकल्चर पर पड़ा, जिसका कमर्शियलाइजेशन हो गया। The last Mughal emperor was Bahadur Shah. His father's name was Akbar Shah two. At the time of Shivaji the post of Sarnobat was, जो सरनोबत का पोस्ट था basically related with military administration. Next है आपका Guru who founded Khalsa was Guru Gobind Singh. Who is the creator of Mughal text Masir Alamgiri? Masir Alamgiri के क्रिएटर कौन है? Saqib Mustaid Khan. Who which Mughal ruler of the following had learned Hindu music from Lala Kalawant? ये बेसिकली अकबर थे जिन्होंने हिंदू म्यूजिक सीखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which organisation has launched mission 50 K EV for eco? तो बेसिकली यह सिडबी के द्वारा लॉन्च किया गया मोमेंट है जो कि रिसेंटली में लॉन्च किया गया है, मिशन है ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian army appointed 5 women officers in which division of the military? कि किस डिपार्टमेंट में यह अभी अपॉइंट किया गया पांच महिला को, या आर्टिलरी रेजिमेंट में है। What was the theme of 2023 world asthma day? इसका जो थीम है asthma care for all. Which artificial intelligence company launched Pi chatbot? यह पाई चैटबॉट बेसिकली विक्ति ए आई डॉट इंक है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी है जिसने यह लॉन्च किया है। What is the theme of international girls in ICT day 2023? तो बेसिकली ये जो थीम है ICT girls in ICT day 2023 का, यह डिजिटल स्किल्स फॉर लाइफ है, जीवन के लिए डिजिटल कौशल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which tribe is playing a major role in protecting hornbills project? तो यह नयासी ट्राइब है जो एक बहुत ही मेजर रोल प्ले कर रही है हॉर्नबिल को प्रोटेक्ट करने में। Where was India's first cable stayed rail bridge the Anij Khad bridge establish? यह अनिज खाद ब्रिज कहाँ स्टैब्लिश किया गया था? बेसिकली यह जम्मू कश्मीर में स्टैब्लिश किया गया है। Which state launch Sanjeevani project to empower dairy farmers? ये एम्पावर डेयरी फार्मर्स के लिए संजीवनी प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया है। Which country is the host of SCO millets food festival? तो बेसिकली यह इंडिया इसका होस्ट बना है इस बार एससीओ का फूड फेस्टिवल का। नेक्स्ट है, which state launch the one panchayat one playground project? One panchayat one playground project launched by Kerala. Mahila Nidhi is the first women cooperative fund launched by which state और गवर्नमेंट? जो महिला निधि फंड है वो राजस्थान ने रिसेंटली में लॉन्च किया है। Kamban paneer Tharchai grape which was recently got GI tag is from Tamil Nadu. और पूरे इंडिया में अगर कोई एक ऐसा स्टेट है जिसका सबसे अधिक जिसको जीआई टैग मिला हुआ तमिलनाडु ही है, जिसके लगभग 56 प्रोडक्ट्स हैं ऐसे जिसे जीआई टैग दिया जा चुका है। Which metro system has recently been awarded Global Silver Award in the carbon reduction category under Green World Award 2023? तो बेसिकली यह चेन्नई मेट्रो है। India's first Rafale women pilot Shivangi Singh participate in Orion military exercise 2023 belongs to Bihar. Which state and UT has launch the A help programme? A help programme किसने लॉन्च किया है? तो ये उत्तराखंड है। Who has been appointed by NASA to head its new moon to Mars programme office? तो बेसिकली यह जो मिशन है लॉन्च किया गया है अमित अमित जो है यहाँ पे इसके संबंध में जो यह मिशन है ए हेल्प सॉरी नासा का हेड जो है जो मून मार्स प्रोग्राम को अमित क्षत्रिय को यहाँ पे ये अपॉइंट किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Union Home Minister Amit Shah recently launch vibrant village programme in Arunachal Pradesh. Next है, where is the headquarter of coalition for disaster resilience infrastructure located? ये कहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है सीडीआरआई का? This is in New Delhi. Which city hosted national conference on water adequate panchayat, clean and green panchayat and healthy panchayat? तो बेसिकली यह लॉन्च किया गया है न्यू Delhi के द्वारा। Union Minister G Kishan Reddy inaugurated PM Jan Aushadhi Kendra in which city? अभी इन्होंने रिसेंटली सिकंदराबाद में पीएम जन औषधि केंद्र को इनाग्रेट किया है। In which of the following district the national rugby championship will be held? यह आपको पटना में होने जा रहा है, सॉरी पटना में होने जा रहा है। Bihar animal science university will be establish in which of the following district? तो ये आपके पटना में इस्टेब्लिश होने जा रहा है। नेक्स्ट है, which of the following dialect spoken in Bihar is facing the threat of extinction? कि कौन सा इसमें से ऐसा डायलेक्ट है जो एक्सटिंक्शन को फिक्स करा, जो मतलब खत्म हो सकता है। ये बेसिकली आपका थारू एंड सूरजपुरी, यह दो ऐसे डायलेक्ट है जिसपे ऐसा बताया जा रहा है कि वो थ्रेट है, उस पर ऐसा विलुप्त होने की कगार पे है। In which district of Bihar national food laboratory is being built? ये आपको ईस्ट चंपारण में बनने जा रहा है। Which institute had conducted ground penetrating radar survey to discover 2500 year old Pataliputra? ये आईआईटी कानपुर के द्वारा ये कंडक्ट किया जा रहा है। The Buji bridge which was inaugurated recently was built by which built by India in which country? यह जो बूजी ब्रिज है मोजाम्बिक में बनने इंडिया बना रहा है। Which country has named the tropical storm cyclone Biparjoy in the Bay of Bengal? ये बांग्लादेश ने इसको नाम दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the name of third indigenous stealth destroyer of project 15B class of the Indian Navy? Basically ये है आपका INS Imphal. Bihan Mela is an annual festival celebrated by Kondh tribe in which state? ये उड़ीसा में है। Which country will be soon completed its first under sea tunnel? ये इंडिया अभी जस्ट इसे कंप्लीट करने वाला है। तो ये था हमारा उत्तीर्ण टेस्ट सीरीज का टेस्ट नंबर सेवन। आई होप आप हमारे इस सीरीज को एंजॉय कर रहे होंगे। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी स्टूडेंट इसका बेनिफिट ले सके। तो that's all for today, thank you.